यदि आप इस संदेश से जुड़ पा रहे हैं तो आप एक चुने हुए सोल हैं शिव कहते हैं परिवर्तन प्रकृति का एक नियम है बिना परिवर्तन इस संसार में कुछ नहीं होता जब जब प्रकृती में परिवर्तन हुआ है तब तब मानो जीवन में भी परिवर्तन हुआ है परिवर्तन या बदलाओ बहुत आवश्यक है क्योंकि इस से जीवन को एक नई दिशा मिलती है परिवर्तन हर किसी को पसंद नहीं आता क्योंकि संसार का प्रतेक व्यक्ति अपने जीवन को अपनी ही इच्छा के अनुसार चलाना चाहता है पर प्रकृती जब एक बड़े परिवर्तन को लाना चाहती है तो इस से बहुतों का जीवन प्रभावित होता है परिवर्तन जीवन का एक अभिन हिस्सा है जब व्यक्ति अपने जीवन में कुछ नया करने के लिए तब पर होता है अपने अनुभों में कुछ नया सीखता है परिवर्तन जीवन के ही कर्मों का एक प्रतिफल है इसलिए जितने लोग धर्म वो सत्त के मार पर चले है बहुतों की भलाई की है, बुराई के बतले बुराई नहीं की तमाम संकटों, मुश्किलों व विरोधों के बावजूद जूट के सामने सिर नहीं जुकाया सिर्फ सत्त के पत पर चले हैं उन्हें भैभीत होने की और शक्ता नहीं क्योंकि उनके जीवन में सुखत परिणाम आने वाले हैं तुम्हारे जीवन में एक बड़ा परिवर्तन आने वाला है जाहे परिवर्तन कैसा भी हो, उसे सिरकार करो क्योंकि यही परिवर्तन तुम्हारे जीवन को उस मार्क पर ले जाएगा जहां से चल कर तुम अपने लक्ष अपने उद्देश से मिलोगे मेरी बातों को इसमरन रखना मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ अपने विश्वास को बनाई रखना खुश रहो, सकारात्मक रहो, खलाई करो